नमस्कार मैं आपके साथ रोहित रेंजना वर्चस में एक बार फिर से एक नए किरदार के कहान होगी 23 मार्च 2005 जगा था आरा बिहार का आरा सब कुछ सामाम में था और ठंड के सुवै थी तो ऐसे में अमूमन लोग सूरज की रोष्णी लेना पसंद करते थे सब कुछ हर दिन के मुतादी की चलता था लेकिन इससे अलग दिवानी न्याले में भी हलचल काफी तेज थी इस बीच में वहाँ पर अगर कुछ नजर आ रहा था तो वो थे काले कोट में लगातार घूनते हुए वकी इन सब के बीच में ठीक ग्यारव बचकर 30 मिनट बार एक धमाका होता है और इस धमाके को जिसने अंजाम दिया वो एक महिला थी जिसने खुद को उड़ा लिया था यानि खुद में पमबांध कर उसने इस धमाके को अंजाम दिया और इस धमाके में दो लोग मारे गए वो महिला भी मारी थी इस धमाके को जिसने अंजाम दिया उसका मास्टर माइड या कह लिजे कि धमाके के पीछे जो प्रायोजक्त था जिसने इस पूरे के पूरे गु अच्छना लिखी थे वो को यह और नहीं था, वो था Dr. Dom. Dr. Dom, जिसका जन्म 1966 में एक आर्मी के परिवार में हुआ था, यानि बैक्ग्राउंड जो था उसका आर्मी से तालोक रखता था, हलाकि पिता कामेशुर पांडे ने कुछ दिनों बाद ही आर्मी की जॉब को छोड़ दिया और वापस अपने गाउँ आ गया, और गाउँ आके वो बालू के खनन में लग गया, यानि सोन नदी के बालू के उस वैपार में लग गया, जहां पर खून की होली होली आम बात हो चुकी थी, और कामेशुर ने एक गैंग बनाया, वो गैंग जो इस खनन माफिया के तोर पर काम करने लगा, और वो रेत का कारोबार, वो रेत इस जुगत में कामिश्वर पांडे लग गया, अलगे इस बीच कामिश्वर ने अपने बेटे को पढ़ने के लिए बैंगलूरू भेज दिया, लेकिन खून में रंग लिखाया, और बैंगलूरू में जहां उसे पढ़ाई करना था, वहां पर किसी बात से विवात होता है, और चाकू निकाल कर उसका बेटा, कामिश्वर पांडे का बेटा सुनिल पांडे सामने वाले पे वार करता है, इस घटना के बाद वो वहां से वापस बुला लिया जाता है, और वो वापस अपने घर बहुत जाता है, सुनिल पांडे वापस बिहार आ चुका था, और अब वो चाहता था कि खनन किस कारुबार को आगे बढ़ाया जाए और खनन किस कारुबार को आगे बढ़ाने के लिए अब वो आगे उस रास्ते में चलने को तैयार हो चुका था जिसकी वजह से शायद उसे बैंगलूरू छोड़ना पड़ा दिन बीटते गए दिन बीटते गए उसकी संगती अब ऐसे लोगों से हो रही धी जिसमें खुन बहाना शायद एक छोटी बात थी और अब उसे मज़ा आने लगा था, उसे मज़ा आने लगा था खून बहाने ले, हाथों में खून की महंदी लग चुकी थी और अब वो सुनिल पांडे एक नए नाम से जाने जाने लगा, वो अब बन चुका था, नरिंदर पांडे से सुनिल पांडे और वो डॉक्टर डॉन आने वाले वक्त में, आने वाले वक्त में खौफ का एक नया प्रयाय बनने वाला था, यानि एक नए अध्याय की में अपने केरदार को बड़ा करना सीखा, और उसी को उसने सबसे पहले अपने रास्ते से हटा दिया। और उसके बाद खुड का एक गैंग भी बना लिया। फाजिया नाम का एक साथी था, जो पुलिस के हथे चड़ा और उसने एक वालिया वियान दिया। उसके बार आप सुनिल पांडे के न कारनामों को उगर सुनेंगे, कि स्क्रम जाएंगे कि किस तरह से गुना की धुन्या में गुस्कर रखने के बार एक-एक कर सुनिल पांडे बड़े-बड़े कर्दार में अपने आपको लेखने लगा दालना हो। या फिर एक बैंक के बाद दूसरे बैंक में घुसकर से वहां पे लूत करना हो। सुनिलreal पांडे ने ऐसे कई घड़ञां को अंजान दिया। सुनिल पांडे लगातार अपने कद को बढ़ाकर करता रहा। लेकिन इस बीच जो तस्वीर नजर आ रही थी, उसमें सुनिल पांडे के बीच में अगर कोई रोड़ा बन रहा था, तो वो सुनिल पांडे को बरदाश्ट रही था. सुनिल पांडे लगातार गुना के दुनिया में अपना कद बढ़ा करता जा रहा था. लेकिन सामने सिल्लूमिया था जो उसका उस्ताद था अलगी फाजिया के मताबिक उसने एक मैसेज कनवे किया और ये कहा कि सुनिल पांडे की सिल्लूमिया हत्या करवाना चाहता है दरसल मकसद कुछ और था कहानी की सच्चा ये है कि सिल्लू मिया को सुनिल पांडे अब पसंद नहीं करता था क्योंकि सिल्लू मिया के नाजायज रिष्टे के बारे में उसे जानकारी मिल गई थी जो कि वो लड़की उसके गाउं के रहनी वाली थी सुनिल पांडे के गाउं के यानि अब अभरन, दकैती, लूटपार्ट, हत्या, इन तमाम किरदारों में एक बड़ा नाम कोई बन चुका था तो वो था खुद सुनिल पांडे उसका गैंग तयार हो चुका था, उसके गुरगे दरासल उस लोहे के बल पे उस सियासत की तस्वीर बदल देते थे वो तै करते थे कि सियासत में नुमाइंदा कौन होता है, हलाकि कहानी और आगे बढ़े, नबे के दशक में बिहार में जातिकत सियासत ने खुब परवान चड़ा और उस वक्त उस वक्त एक नई सेना बने, रनवीर सेना, भुमियारों ने दरासल इस सेना को तैयार किया था, हलाकि इसके पीछे भी कई कहानिया हैं और ये कहा जाता है कि बरचस्र की जब लडाई आगे बढ़ी, तो ये सेना दरासल दलितों के उपर हावी होती थी और दलित इनके सामने खाड़ा नहों पाएं, इसके लिए इस सेना ने काम शुरू किया, लेकिन अब भुमियारों क इस सेना में वो शामिल हो चुका था, सुनिल पांडे, सुनिल पांडे अब कमांडर बन चुका था, उसने हाथ में अब लुहा ऐसा उठाया था, जस पे सामने उसने तैकर रखा था, कि अब किसी भी तरह का कोई अत्याचार घुमियारों के खिलाब वो बरदाश्ट नहीं करने वाला है, अला कि सुनिल पांडे जिस गुट में शामिल हुआ था, रणवीर सेना में, उसका मुख्या था, ब्रमहेश्वर मुख्या, ब्रमहेश्वर मुख्या ने इस रणवीर सेना को खड़ा किया, और ये कहा जाता है कि ब्रमहेश्वर मुख्या वो कद रखता था जसके एक आदेश पर ये रहनवीर से ना पूरी काम करती थी अलगी कमांडर बनने के बाद सुनिल पांडे की अदावत की जंग ब्रहमखेशुर मुखिया से ही शुरू हो गई और उसकी वज़ती एक भूम्यार की हत्या एक गुम्यार के हत्या होने के बाद अब आमने सामने ब्रमखेशुर और सुनिल पांडे थे अब इस तस्वीर में आपसी रंजिश पे दिख रही थी और दबदबा बढ़ाने का वो जंग अब आगे जा चुका था जहां से वर्चस उती एक नई कहानी शुरू हो रही थी रोहतास का पीरो विधान सफ़ा ये याद रखिए क्योंकि साल 2000 आते आते सुनिल पांडे का गद इतना बड़ा हो चुका था रुत्बा इतना बड़ा हो चुका था वो जरायम के दुन्या में जरायम के दुन्या में वे एक अलग नाम बन चुका था जिसके पीछे लगाता पुलिस पड़ी हो थी यानि पुलिस सुनिल पांडे को ढूंड रही थी उसी तलाश कर रही थी लेकिन इसी साल जब विधान सभा चुना हुए तो समता पार्टी की टिकट से सुनिल पांडे चुनावी मैदान में उतरता है और रहतास के पीरो विधान सभा से वो आरज़ेवी के कैंडिडेट को शिकस देता है यानि अब सफेद पोश बनने की उसकी तैयारी आगे बढ़ चुकी थी ये अलग बात है कि उसके आस पीन में खोन के चीटे लगे हुए थे अब एक नई कहानी शुरू होती है अंदर विधान सभा में शपत का कारिक्रम चल रहा था और बाहर सुनिल पांडे के इंतजार में पुलिस खड़ी थी सुनिल पांडे ने शपत ली और जैसे ही वो बाहर आता है पुलिस उसे गिरफतार करने थी है यानि अब वो पुलिस के गिरफतारी में आ चुका था यानि वो सफेद पोश तो बन चुका था लेकिन पुलिस के हथे भी चल चुका था बहराल उसका ख़द इतना बड़ा था और सियासत की ताकत उसके साथ जुड़ी थी इस वज़े से उसे पता था कि उसे कुछ नहीं होना है Zee Archive 2001 की वो तस्वीरें आपको दिखाएगा जो शायद आप कहीं नहीं देख पाए वर्चसम मैं आपको बहुत तस्वीर दिखा रहा हूँ जो मेडिकल कालेज के कैदी वाड में सुनिल पांडे था लेकिन अपने गुर्गों के सार किस तरह से रह रहा था वो देखिए ये खास तस्वीरें जो किसी के पास नहीं और ये पुराने पन्नों में दर्ज तस्वीरें ऐसी है जो सुनिल पांडे के उस गद को उस किरदार को उस शक्सियत को उस हस्ती को बताएगा इन तस्वीरों को देखिए इन तस्वीरों में हतियारों को लेकर सुनिल पांडे के गुर्गЕ भी नजर आती है सरफ इतना ही नहीं जेल में जहां लालु यादब के पास भी मुबाइल फोन रखनी की आज़त नहीं थी वो लेकर नहीं आसकते थे वहां पर सुनिल पांडे के पास फून भी रहता है सुनिल पांडे का ये कद्ध, सुनिल पांडे का ये रसूर, ये रुत्बा उसके वर्चसु को दिखाने के लिए काफी था कहने को वो जेल में था लेकिन खाना खाने के भी अगर उसे इक्षा होती थी तो वो घर जाता था, घर जाकर खाना खाता था, वापस फिर जेल आता था, ये है सुनिल पंडे. सुनिल पंडे अब सफेद पोश हो चुका था, यानि अब सियासत का एक बड़ा चेहरा बन चुका था, हाथ में खून लगे हुए था, और वो किरदार निभाता हुआ, वो अब ड्रसल जन्ता की नुमाइनदी कर रहा था, लेकिन साल 2003 है, पटना यानि बिहार की राजधानी से एक ऐसी खबर आई जसने सब को चुका दिया, दरसल बिहार के बड़े ही नामी गिरामी नियूरो सरजन, डॉक्टर रमेश चंद्रा को किड्नाप कर लिया गया था, यानि अब अब अरन की जबारदात को अंजाम किया गया, बदले में पचास लाग की फिरौती थी मातन जो रमेश चंद्रा के भविश्य को लेकर आप शायर अंद्रकार में रहेंगें, अलकि यहां पर बिहार पुलिस ने कुछ जादा ही अच्छे तरीके से काम किया और तीन दिन के अंदर बिना फिरौती दिये, डॉक्टर को वापस ठूड़िया जाता है, अलकि इस के किड्नैपिंग कांड में भी, जिस शक्ष के बारे में सबसे ज़्यादा चर्चा हुई, वो कोई और नहीं था, वो था सुनिल पांडे, सफेद पोश होने के बावजूद भी अपने उस गुनह के कारुबार को दिन दुगनी राच चौगनी तरक्की देने में लगा हु वो उस कद में जीने लगा जिसकी हो हस्रत पाल रहा था, वर्चसु की इस कड़ी में मैं यहीं तक आपको छोड़े जा रहा हूँ, लेकिन इस आगे के पहलू को जानना जरूरी है कि आके सुनिल पांडे डॉक्टर डॉन कैसे बना, डॉक्टर डॉन बनने के उस पुरी कि आपने देखी नहीं हो, और कि किस वज़ा से सुनिल पांडे अपनी पहचान दरसल वो बताता था कि वो तैक करता था कि सत्ता में कौन बैठेगा, यानि सरकार बनाने से लेके सरकार को गिराने तक का दावा सुनिल पांडे क्यों करता था, और इतनी बड़ी हस्ती का अंज जाम आखिर क्या होता है आगे जाकर ये आपको जानना होगा, थोड़ा से इंतिजार करना होगा, वर्चा सुनिए, डॉक्टर डॉन की पार्ट टू जब हम लेकर आएंगे, उसमें ये राज आपके सामने हम खूँए है।